नमस्कार दोस्तों, laurus Labs share जब इस जोन में ट्रेड कर रहा था तभी मैंने कहा था कि अगर ये शेयर 630 का रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं करता तो आप इस शेयर में खरीदारी मत करना। और यहाँ पर आप देख सकते हो इस शेयर ने ये रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं किया। और दोस्तों साथ ही साथ मैंने ये भी कहा था कि अगर ये शेयर अपना सपोर्ट तोड़ देता है सिक्स हंड्रेड एंड सिक्स रुपीज़ का लेवल, तो यहाँ पर हमें इस शेयर में भयंकर गिरावट देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों इस शेयर में हमें आज अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली थी, पर मार्केट में आज पॉजिटिव सेंटीमेंट था, इसके लिए इस शेयर में हमें उसके बाद रिकवरी भी देखने को मिली है। तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं करूंगा laurus Labs share का टेक्निकल एनालिसिस और हम देखेंगे कि इस शेयर में एक तेज़ी कब आएगी, इस शेयर में हमारे खरीदारी करने के बेस्ट लेवल्स कौन से रहेंगे और अंत में हम डिस्कस करेंगे ये शेयर हमें कौन से टारगेट्स अचीव करता हुआ दिखाई दे सकता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो सिक्स हंड्रेड सिक्स रुपीज़ का लेवल था, ये लेवल पहले इस शेयर के लिए एक सपोर्ट था, पर आज आप देखो ये शेयर इसके नीचे आ गया है, तो ये लेवल अब इस शेयर के लिए रेजिस्टेंस का काम करेगा। और आज आप देख सकते हो इस शेयर ने इसी लेवल पर अपना हाई प्राइस बनाया सिक्स हंड्रेड सिक्स। तो आज के ट्रेडिंग सेशन में भी इस शेयर ने इसी लेवल पर रेजिस्टेंस फेस किया। तो दोस्तों एक बार अगर ये शेयर सिक्स हंड्रेड सिक्स का लेवल ब्रेक कर देता है तो उसके बाद हमें इस शेयर में एक अच्छी तेज़ी देखने को मिल सकती है। उसके बाद का जो रेजिस्टेंस है वो है सिक्स थर्टी का लेवल। यहाँ पर आप देख सकते हो पहले भी रेजिस्टेंस फेस किया है। अगर बात आती है इस शेयर में सपोर्ट की, तो यहाँ पर फाइव एट्टी नाइन का इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। आज भी इस शेयर ने इसी लेवल पर सपोर्ट लिया, पहले भी इसी लेवल पर सपोर्ट लिया था। अगर ये शेयर इस सपोर्ट को तोड़ देता है तो जो अगला सपोर्ट है वो है फाइव सेवेंटी फाइव का लेवल। यहाँ पर पहले इस शेयर ने सपोर्ट लिया था। दोस्तों आइए अब हम देख लेते हैं इस शेयर में कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एम ए सी डी में हमें लगातार नेगेटिव हिस्टोग्राम जनरेट होते हुए दिखाई दिए हैं और जो आर एस आई है वो भी बहुत ज़्यादा बेरिश हो गया है। पर यहाँ पर एक चीज़ अच्छी है कि R S I relative strength index का वैल्यू अभी थर्टी के नज़दीक आ गया है। तो थर्टी के नज़दीक आ गया है, इसका यह अर्थ है कि R S I over sold zone के इधर आ गया है। ओवर सोल्ड जोन का अर्थ ये रहता है कि शेयर में ऑलरेडी बहुत बिकवाली हो गई है और यहाँ से खरीदारी आ सकती है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो मैंने आपको पहले ही कहा है कि आप इस शेयर को खरीद सकते हो क्योंकि एक अच्छा खासा करेक्शन आ गया है। पर अगर आप ट्रेडर हो तो आप इस शेयर को तभी बाय करो जब ये शेयर अपना सिक्स हंड्रेड सिक्स का रेजिस्टेंस ब्रेक करता है। उसके बाद जो सबसे पहला टारगेट अचीव करेगा वो रहेगा सिक्स थर्टी का लेवल, दूसरा टारगेट यहाँ पर मेरा रहेगा सिक्स सेवेंटी वन का लेवल और आखिरी टारगेट रहेगा सेवन हंड्रेड रुपीज़ का लेवल। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है क्योंकि ये वीडियो एक एजुकेशनल वीडियो है। धन्यवाद।